तो यहां जहां आज चुके हैं गर्दनी बाग में देख सकते हैं यहां पे यारपूर के पास में जो रैम बन रहा है रेलवे ट्रेक को पार करने के लिए जो रेलवे ट्रेक को आता है पटना जक्षन के तरफ से और जाता है सची वाले रेलवे गुम्टी के पास में और उसकी बीच में जो रेलवे ट्रेक परता है तो लोग इस तरह से देख सकते हैं रास्ते को पार करते हैं उसी को ध्यार में रखते हुए रेंप बन रहा है और इसके बन जाने के बाद दुरगंटना वेड़ा जो भी है उससे काफी बचाव ह होगा यहां पबली के लिए सरकार ने जो पहल की है बहुत अच्छा कि इसके बाद से हैं ना लोग को आने जाने में कोई रुकावट नहीं होगी पहले यह था रेलवे ट्रेक अभी है गारी यहां पर खाड़ा है तो यह काफी जोखीम बड़ा है लोग आ रहे हैं जाना पूल के जड़िये आप यारपूर पूल के तरफ से जो की गुरईया स्थान गर्दानीवा का कहलाता है आप उस साइड में तरफ के आप जा सकते हैं आर बलोग के पास यह कब तक शुरू होगा क्या नहीं होगा इसका पूरा डेटल हम वीडियों बताने वाले हैं तो इसे रास्ता आता है और यहां से देख सकती स्था से काम लगा हुआ है यह बहुत सारी हाँ वरकर्स यहां लगे हुए काम पे तो मैं रहों के उपर से दिखा रहा हूं कि कितना कुछ काम हो पाया है आप लोग वीडियो को लाइक जगरू कर दिजीगा क्योंकि कि दिखाने में बहुत कुछ है ना पापड बेलने पड़ते हैं कि हमको नजरीक से दिखाना अपने भीवर्स को अच्छे से मतलब बताना है तो उसके लिए काफी कुछ मिन्नते भी करने पड़ती है कभी कभी इस तरह से देख सकते हैं नीचे से आया हूं इतना उचाई से अब उपड़ बाइन के ने चाहर हैं इसके उपर में नहीं जा सकता हूं क्यूंकि जैदा उपर चाहर करें बनाना सही नहीं है इसे शुरू होने में करीब 20 से 29 फरवारी के बीच में मतलब इसका उध्गार्टन हो जाना अभी कोई ओफिसल डेट नहीं है लेकिन यह पक्का है कि फरवारी खतम होने से पहले इसका उध्गार्टन कर दिये जाएगा ताकि लोगों को जल देशकी सुविधार मिल सके साइड में यहां देख सकते हैं रेलवी इंजा ने हैं इसके नीचे से पार होना है बता यह कितना यह हो गया अगर मालेते यह जब रहें बन जाता है ना तो बनने के बाद है ना यह रिस्क नहीं लेना पड़े लोगों को चली उस पार से भी दिखा देते थोड़ा हम भी जा कि देख सकते उपर से ढलाई होते हुए ढल गया है वहां तक अब इसका जो है पानी देकर सीचा जा रहा है जिसके कारण पानी उपर से गिर रहा है ताकि यह जो ढला हुआ रैंप है यह मजबूत हो जाए यह पहले का कुछ है पट्री बिच्छा हुआ है जो कि अब से लोगो का आना जाना रहता है तो रेलवे ट्रैक तो यहां तक ही है उसके आगे नहीं है और इसके आगे देख सकते हैं इसता से कुछ है रेलवे कौच को सायद धूला उला जाता है और यह रहा जो कि रैंप उपर की और बन के तियार हो रहा है उस साइड में होगे आपक दोस्तों यहां सुनने में यह भी आया कि कुछ लोग आते हैं वीडियो बनाते हैं अब वो नई उजवाले हो कि हम मुझे पता नहीं है तो ठीक है सर आप तो बोलते तो हो सही हो लेकिन कुछ पोजिटिव भी दिखाया करो कि कुछ अच्छा हो रहा है तो यहां पे लोग इसा कुछ बोलते हैं कि कुछ लोग आते हैं आपको घ्लत नहीं भूते हैं तो हम लोग डर जाते जो यहां पर काम लगे वह ऐसा बता रहत है देख सकते हैं पर बहुत कि यह देखिए कि यह बन जाएगा ना इतने लोग जो रोज के कम से कम मेरे ख्यास से तो होना चाहिए एक दिन में कम से कम 1000 क्यास पास तो लोग पाड होता ही उससे प्लस ही मैं बसा अंदाज ही बोल रहा हूं मुझे उतना एडिया नहीं है तो कि मैं जैसे जैसे आगे ही है इस तरह से इतने लोगों को काफी सुविधा मिलेगी सबसे बड़ा पोजिटिव इसका निव जही है यहां पे जो आम पब्लिक है जो इतना रिस्क लेते हैं जो मैंने आपको दिखाया अभी रेलवी इंजन की नीचे से पार होके कि और कोई रास्ता है नहीं कि यहां प फिर किसी हैं से ब्लॉग के साथ किसी और इंटेस्टी वीडियो के साथ अब तक लिए ओके बाएं